आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, question देखिए हम लोग को यहाँ पे बोल रहा है इन द गिवन फिगर, ये जो हमारे पास यहाँ पे एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ठीक है, इसमें हम लोग को बोल रहा है AD is perpendicular to BC, ये हमारा AD है, ये BC है, ठीक है, AD perpendicular to BC है, और BE perpendicular to AC, ये हमारा BE लाइन है और ये AC लाइन है, ठीक है, BE perpendicular to AC है, और साथ में बोल रहा है CF is perpendicular to AB, CF is perpendicular to AB, ठीक है। और यहाँ पे जो, जो भी तीनों बोले हैं इसने यहाँ पे प्रॉपरली मार्क भी कर रखा है ये राइट एंगल का नोटेशन, ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये परपेंडिकुलर है, ठीक है। देन हम लोग को पूछ क्या रहा है AF square plus BD square plus CE square, है ना। AF क्या है, ये AF स्क्वायर है, ठीक है, प्लस BD स्क्वायर, ये है BD square plus CE square, ठीक है। तो जो साइड, जो साइड्स मैंने शेड किए हैं ना, उन साइड्स का स्क्वायर्स का सम हम लोग को निकालना है, ठीक है। तो देखो कैसे कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग ये हम लोग को जो जो दिया हुआ है ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर अगर हैं तो देखो ये भी ऐसे परपेंडिकुलर है ना, तो मैं ट्रायंगल OBD में पाइथागोरस लगा सकता हूँ, है ना। OB square is equals to, ये हमारा हाइपोटेनस हो जाएगा, ये आ जाएगा OD square plus BD square, है ना, इसके लिए ये लगा दिया। अब साथ में ये राइट वाले ट्रायंगल के लिए देखिए, इन ट्रायंगल OCD, OCD यहाँ पे भी मैं हाइपोटेनस ये ले सकता हूँ, यहाँ पे क्या आ जाएगा OC square equal to OD square plus DC square, OD square plus DC square, ठीक है। अब देखो इन दोनों में OD square OD square common है ना, ठीक है। अभी हम लोग ने देखो किया क्या है, ये कॉमन है, इस पे आते हैं हम लोग। अभी हम लोग ने एक ये वाला ट्रायंगल लिया, इस पे पाइथागोरस लगाया, और एक ये वाला ट्रायंगल लिया, इस पे पाइथागोरस लगाया, ठीक है। OB स्क्वायर और OC स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास आई है, ठीक है। इसको मैं क्लियर करूँ यहाँ पे कैलकुलेशन की हम लोग को फिर दिक्कत होगी। यहाँ पे OB स्क्वायर, आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, ठीक है। OB स्क्वायर ये जो फर्स्ट इक्वेशन है माइनस OC स्क्वायर क्या आ जाएगा, LHS को सब्ट्रैक्ट किया तो यहाँ पे RHS में भी OD square plus BD square, ये हमारा पहला टर्म था, minus OD square plus DC square, ठीक है। यहाँ पे OD square OD square cancel हो जाएगा, कॉमन होके, ठीक है, मतलब कॉमन नहीं, सेम टर्म है इसलिए यहाँ पे BD square minus DC square आ जाएगा, BD square minus DC square, ठीक है। और ये किसकी वैल्यू है, OB square minus OC square, ठीक है। ये आप इसको बोल सकते हो इक्वेशन नंबर हमारी 1, आप इसको नोट करो, ठीक है। अब ये आई क्या है हमारे पास, ये देखो OB square minus OC square क्या है ये, यहाँ पे देखो ओ बी स्क्वायर ठीक है minus O C square is equals to आया बी डी स्क्वायर ये जो है हमारा, ये बी डी स्क्वायर है माइनस डी सी स्क्वायर ठीक है। अब आपको सेम चीज़ जैसे हम लोग ने इन, इसके लिए लगाई, फिर इसके लिए लगाई और सब्ट्रैक्ट की ना सेम चीज़ हम लोग को एक बार इसके लिए लगानी है, ठीक है ए ओ स्क्वायर फिर एक बार इसके लिए लगानी है और सब्ट्रैक्ट करना है A O square minus O B square ठीक है। बट यहाँ पे सिमिलैरिटी से मैं लिख सकता हूँ ना यहाँ पे, देखो अगर मैं इस ट्रायंगल में लगाऊँगा, ठीक है ए ओ एफ में और इसमें ओ एफ बी में और सब्ट्रैक्ट करूँगा तो A O square minus O B square करूँगा, क्या आएगा, देखो A O square minus O B square है ना, इज इक्वल्स टू यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो ये स्क्वायर माइनस ये स्क्वायर इक्वल टू ये वाली साइड का स्क्वायर माइनस ये वाली साइड्स का स्क्वायर, है ना। चेक करो आप यहाँ पे पिछले वाले में भी, यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर दूं, है ना, पिछले वाले में भी हम लोग ने इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर इज इक्वल्स टू इसके सामने वाले साइड्स का स्क्वायर्स का साइड्स के स्क्वायर्स का डिफरेंस लिया था। तो यहाँ पे भी इन दोनों का स्क्वायर का सम आ जाएगा, इन दोनों के स्क्वायर्स का सॉरी डिफरेंस आ जाएगा, यहाँ पे भी इन दोनों के स्क्वायर्स का डिफरेंस, तो आ जाएगा A F square minus F B square, है ना, is equals to A F square minus F B square. ये हमारा हो जाएगा सिमिलैरिटी से इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब सेम प्रोसीजर हम लोग यहाँ पे भी लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा क्लमसी हो गया, मैं इसको क्लियर कर दूँ, राइट, ये दो हो गई थी ना। अब यहाँ पे देखो ये क्लियर कर दिया हमने। यहाँ पे इस ट्रायंगल के लिए आप वापस से लगाओगे तो यहाँ पे आ जाएगा ए ओ स्क्वायर वाला टर्म एक, ए ओ स्क्वायर वाला, और फिर यहाँ पे किससे आ जाएगा ओ सी स्क्वायर वाला, है ना। तो मैं ओ सी स्क्वायर लिख रहा हूँ, मैंने O C square minus A O square वाला कर रहा हूँ, ठीक है। तो O C square minus A O square equal to क्या आ जाएगा, देखो पहले मैंने ओ सी स्क्वायर किया ना, तो इसके ऑपोजिट वाला स्क्वायर आ जाएगा पहले साइड में, जो है हमारा सी ई स्क्वायर है ना, सी ई था ना ये, तो ठीक है। मतलब मैं अगर O C square minus O A square लिख रहा हूँ ना, पहले ये फिर ये, तो पहले आर एच एस में इसका आ जाएगा फिर इसके सामने वाला आएगा, ठीक है। पहले जिसका लिख रहे हैं वो वही पैटर्न यहाँ पे भी पहले वाले में आया था ना। देखो ओ बी के लिए पहले मैंने ओ बी अगर लिखा था तो ओ बी के लिए बी डी आया था पहले, और ओ सी के लिए फिर डी सी आया था ना, तो वही pattern C E square minus A E square, C E square minus A E square, ठीक है। इसको आप इक्वेशन नंबर थ्री बोल दो, ठीक है। अब क्या करते हैं, इन तीनों को ऐड कर देते हैं, one plus two plus three, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड में देखो क्या आएगा, ये ओ बी स्क्वायर ऐड होगा, ये माइनस ओ बी स्क्वायर के साथ यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। क्या जो जो बच जाएगा यहाँ पे हाईलाइट नहीं होगा, ये देखो ये दोनों तो कैंसिल हो गए ना, जो जो बच जाएगा वो लिख देंगे यहाँ पे। ओ ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा माइनस ए ओ स्क्वायर या फिर ओ ए स्क्वायर, दोनों सेम है ना, तो इसके साथ, ठीक है। अब ओ सी स्क्वायर जो है वो माइनस ओ सी स्क्वायर के साथ कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा लकीली लेफ्ट हैंड साइड में सब कैंसिल होके जीरो आ गया, ठीक है। राइट हैंड साइड में देखो क्या क्या सब लिख देते हैं, B D square minus D C square, ठीक है, plus A F square minus F B square plus C E square minus A E square, ठीक है। अब जो जो प्लस में उसको एक साइड रखो और जो जो माइनस में उसको लेफ्ट हैंड साइड लेके आ जाओ, तो माइनस डी सी स्क्वायर इधर आ जाएगा डी सी स्क्वायर, फिर माइनस एफ बी स्क्वायर इधर आ जाएगा प्लस एफ बी स्क्वायर, और प्लस यहाँ पे माइनस ए स्क्वायर है तो यहाँ पे आ जाएगा plus A square equal to जो आर एच एस में पहले से था उसको ऐसे ही लिख दिया बी डी स्क्वायर, और ये हमारा यहाँ पे ए एफ स्क्वायर है और यहाँ पे प्लस सी ई स्क्वायर है, ठीक है। ये हमारा इक्वेशन आ गया। अभी देखो वापस से फाइनल फाइनल क्वेश्चन में हम लोग को पूछा क्या था, A F square plus B D square plus C E square है ना, तो A F square plus B D square plus C E square, यही हमारा क्वेश्चन था। जो आर एच एस में ये हमारा क्वेश्चन है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, right. D C square plus F B square plus A square, D C square या फिर C D square plus F B कहाँ है, ठीक है, इसमें और किसी में भी सी डी नहीं है ना, ठीक है, plus F B square plus A square है ना, ऑप्शन फोर हमारा ट्रू हो जाएगा। चेक करो, ए ई स्क्वायर है प्लस बी एफ स्क्वायर है ना, ए ई स्क्वायर हमारा ये हो गया, प्लस बी एफ स्क्वायर मतलब एफ बी स्क्वायर, और यहाँ पे प्लस सी डी स्क्वायर जो है वो हमारा ये आ जाएगा डी सी स्क्वायर, ठीक है। तो ऑप्शन फोर हमारा ट्रू हो गया। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।